हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका GK nice यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं यूपीएसआई और SSC gd से संबंधित जनरल नॉलेज के क्वेश्चन। काफ़ी अच्छी वीडियो होने वाली है, तो वीडियो का अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी जानते हैं, एसएससी ने दिल्ली पुलिस का एग्ज़ाम लिया था, तो आप देख सकते थे कि काफ़ी टफ एग्ज़ाम था और एसएससी ही जीडी का एग्ज़ाम लेगी, तो यहाँ पर आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए और यूपीएसआई के लिए भी ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो के एंड तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार बने? तो फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा एक बार, ऑप्शन ए सही आंसर होगा एक बार। आपको बता दें, महात्मा गांधी ने वर्ष 1924 में बेलगांव कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। इस अधिवेशन में नरम दल को कांग्रेस में लाया गया था और मुस्लिम लीग जो है आ, इस अधिवेशन में कांग्रेस से अलग हो गई थी। ठीक है, तो सही आंसर ऑप्शन ए होगा एक बार 1924 में बेलगाम में राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? देखिए फ्रेंड्स, इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था, इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी भगत सिंह। आपको बता दें, इंकलाब जिंदाबाद का नारा मोहम्मद इकबाल ने अपनी पुस्तक बंग ए दर्रा में किया। बम फेंकते समय इस नारे का जो शब्द दिया था वो भगत सिंह ने दिया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा भगत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल नहीं था? तो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा B R Ambedkar. Option D सही आंसर होगा B R Ambedkar. Next question है, भारत की आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं, भारत की आज़ादी के समय जो कांग्रेस के अध्यक्ष थे वो जे बी कृपलानी थे। कौन थे? जे बी कृपलानी। और इनके पूरे नाम के बारे में आपको बता दें, जीवंत राम भगवान दास कृपलानी इनका पूरा नाम था। ये एक दार्शनिक, गांधीवादी, समाजवादी और पर्यावरणविद स्वतंत्रता सेनानी थे। ठीक है, तो ऑप्शन सी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत एवं पाकिस्तान के बीच सीमांकन किसने किया था? देखिए, भारत और पाकिस्तान के बीच की जो रेखा है वो रेड क्लिफ के नाम से जानी जाती है और ये रेखा का जो नामांकन किया था ये सर सिरिल रेड क्लिफ ने किया था। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज की रचना की थी जब वे जहाज से इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका यात्रा कर रहे थे। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना किसने की थी? सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option A S N Banerjee. Option A सही आंसर हो जाएगा एस एन बनर्जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? यूपीपीसीएस 2016 का क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 324, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 324। अनुच्छेद 320 की बात की जाए, लोक सेवा आयोग 320 में आता है और 322 की बात की जाए, इसमें लोक सेवा आयोगों का व्यय आता है। 322 अनुच्छेद में आता है लोक सेवा आयोगों का व्यय, ठीक है। तो तीन निर्वाचन आयोग हो गया 324 में, 320 में हो गया आपका लो, लोक सेवा आयोग और 322 में होता है आपका लोक सेवा आयोग का जो व्यय होता है, खर्च होता है, वो 322 में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधित्व के लिए प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 331 में, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा 331। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसूचित जातियां और अनुसूचित जनजातियों के लिए एक राष्ट्रीय आयोग गठित करने का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अनुच्छेद 338 एवं अनुच्छेद 338 ए। तो ये यूपीएसआई और एसएससी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के सर्वाधिक निकट कौन सा ग्रह है? तो फ्रेंड्स पृथ्वी के सर्वाधिक निकटतम ग्रह है वे ग्रह है शुक्र, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा शुक्र। और यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए बता दें, पृथ्वी से दूरी बढ़ते हुए क्रम में आपको बताएंगे, पृथ्वी से जो बढ़ती हुई दूरी के अनुसार जो ग्रह हैं शुक्र है, मंगल, बुध, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। अब हम आपको बताते हैं सूर्य से बढ़ती दूरी, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ठीक है। तो ये हमने आपको स्थिति बता दी है, पृथ्वी के सबसे निकटतम ग्रह है शुक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक को भोर का तारे के नाम से जाना जाता है? सो फ्रेंड्स भोर के तारे के नाम से जाना जाता है शुक्र ग्रह को, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। इसको भोर का तारा या संध्या का तारा या शाम का तारा भी कहा जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी सबसे ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित ग्रहों में से किसे सौंदर्य का देवता कहा जाता है? तो ये कहा जाता है शुक्र ग्रह को, ठीक है, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपरनोवा है। देखिए सुपरनोवा एक आ, क्या होता है, एक मृतप्राय तारा होता है। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा, मृतप्राय तारा। इसको सुपरनोवा क्यों बोलते हैं? देखिए जब किसी तारे के केंद्र में हीलियम कार्बन में कार्बन भारी पदार्थ जैसे लोहे में परिवर्तित होने लगता है तो तारों में विस्फोट होता है, जिसे सुपरनोवा कहते हैं, ठीक है। यूपीपीसीएस 2015 का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। तो सुपरनोवा है एक मृतप्राय तारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? सो फ्रेंड्स उत्तरी ध्रुव की खोज की थी 1909 में, आ, ये की थी सो फ्रेंड्स, ये की थी रॉबर्ट पियरे ने 1909 में। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साउथ पोल पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? सो फ्रेंड्स, क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा एमंडरसन। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। एसएससी 2015 का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। और ये पीछे वाला क्वेश्चन भी आप देख सकते हैं, एसएससी 2011 का क्वेश्चन है। तो दोनों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी वहा नदी है। देखिए, भारत की सबसे बड़ी वहा नदी है गंगा। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा गंगा। आपको बता दें, यह भारत और बांग्लादेश में मिलाकर 2525 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यह उत्तराखंड से, यानी उत्तराखंड से लेकर, हाँ, उत्तराखंड से हिमालय से लेकर बंगाल की खाड़ी के सुंदरबन तथा विशाल भूभाग को सींचती है, ठीक है ना। तो भारत की सबसे बड़ी वहा नदी है गंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का बृहत्तम डेल्टा निर्मित होता है। देखिए, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है सुंदरबन का डेल्टा, और ये किस नदी पर है? ये गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी पर है, पश्चिम बंगाल में। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में बहने वाली नदियों में किसका उद्गम अमरकंटक में है? देखिए, बिहार में बहने वाली जो अमरकंटक से निकली है नदी वह सोन नदी है, ठीक है। Option A sorry option B सही आंसर हो जाएगा, सोन नदी। और आपको बता दें, अमरकंटक से और भी नदी निकली है, नर्मदा नदी और जोहिला नदी भी ये आपकी अमरकंटक से निकली है, ठीक है। तो सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानस किस नदी की उपनदी है? देखिए, मानस जो है ये ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा, ब्रह्मपुत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है? सो फ्रेंड्स, क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा नर्मदा नदी। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा नर्मदा। और आपको बता दें, ताप्ती नदी भी ये भ्रंश द्रोणी घाटियों से होकर बहती है। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौर नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? देखिए, गौर नृत्य जो है ये आपका मुंडिया जनजाति से, मुड़िया जनजाति। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, मुड़िया जनजाति से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय लोक नृत्य है? एसएससी 2016 का क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एसएससी 2016। तो निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय लोक नृत्य है? सही आंसर हो जाएगा गरबा। ऑप्शन सी सही आंसर गरबा होगा। गुजरात का एक लोक नृत्य है, ठीक है। गैसे गरबा गैसे गुजरात, इस तरीके से याद कर सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से युद्ध संबंधी नृत्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा मेघालय का बम्बू नृत्य। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा मेघालय का बम्बू नृत्य। एसएससी 2004 का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकेबाना किसका जापानी रूप है? तो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ये एक फूलों की सजावट है। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा, ये एक फूलों की सजावट है। एसएससी 2007 का क्वेश्चन है तो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस भाग में बम्बू नृत्य प्रसिद्ध है? देखिए बम्बू नृत्य मेघालय का एक बम्बू नृत्य है, ठीक है। तो ये कहाँ पर है प्रसिद्ध? मेघालय में होगा। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, मेघालय। तो फ्रेंड्स ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने आपको अपडेट कराए हैं। इनमें से कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो SSC gd में आ चुके हैं, एसएससी परीक्षाओं में आ चुके हैं, वे बेहद ही इंपॉर्टेंट हैं। तो क्वेश्चन अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, चैनल को आप सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लें। और यदि आप हमारी website पर जाना चाहते हैं तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा W W dot G K nice dot in, वहाँ पर भी SSC gd से संबंधित क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, UP SI से संबंधित क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। Thanks for watching.